हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ अभी सुबह का टाइम है, सभी यहाँ पर सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी गैया यहाँ चिल्लाने लगती है और यहाँ श्याम गैया की आवाज सुनकर जाग जाता है। अरे ये क्या लगता है श्याम गैया के पास जा रहा है। अरे हाँ, लगता है गैया भूखी है। अरे ये क्या लगता है श्याम को पता चल गया। और फिर यहाँ श्याम गैया के लिए चारा लेने के लिए जाने लगता है। अरे वाह, श्याम तो सच में बहुत ही ज्यादा समझदार है। और यहाँ श्याम गैया के लिए ताजा ताजा घास लेकर जाने लगता है। अरे ये क्या लगता है गैया बहुत ही ज्यादा भूखी है, देखो कैसे खा रही है चारा। और यहाँ गैया सारा चारा खा चुकी होती है। और फिर गैया श्याम को अपने पीठ पर चढ़ने के लिए बोलने लगती है। अरे ये क्या, श्याम बिना कितना ज्यादा मस्तीखोर है। और यहाँ श्याम गैया के ऊपर चढ़कर करतब दिखाने लगता है। अरे ये क्या श्याम, देखो तो जरा कैसे मस्ती कर रहा है, अगर वो गिर जाएगा तो उसे चोट लग जाएगी। अरे राधा जल्दी उठो, देखो तुम्हारा बेटा कैसे करतब दिखा रहा है। और यहाँ गैया श्याम को सवारी करवा रही होती है। और फिर तभी अचानक कहीं से एक बड़ी ट्रक राधा के घर के आगे आकर रुक जाती है। अरे लेकिन आखिर ये ट्रक किसका है और राधा के घर पे आके क्यों रुक गई? अरे ये क्या, ये तो एक जोकर जैसा दिख रहा है, कहीं सर्कस का जोकर तो नहीं है?
अरे अरे ये क्या, देखो तो जरा इस लड़के को कैसे करतब दिखा रहा है गैया के ऊपर चढ़कर। <laughs> कितना कलाकार है ये बच्चा। अगर ये बच्चा मेरे साथ आ जाए तो कितना अच्छा होगा। <laughs> सारे लोगों का ध्यान अपने ऊपर खींच लेगा। चलो अच्छा है। अरे हाँ चलो एक काम करता हूँ, इस बच्चे को उठा लेता हूँ <laughs> और साथ में एक गैया को भी। लगता है ये इसी का घर है, सब तो यहाँ पर सो रहे हैं। अरे वाह, ये तो पैसे कमाने का बहुत ही अच्छा जरिया है। <laughs> चलो अब इस बच्चे और गैया को उठा लेता हूँ। वैसे भी ये बच्चा कितना अच्छा करतब दिखा रहा है, इसे तो सर्कस में होना चाहिए। चलो अब मैं गाड़ी में बैठ जाता हूँ, मेरे पास तो बहुत ही अच्छा आइडिया है दोनों को किडनैप करने का। <laughs> चलो मैं जाता हूँ।
और यहाँ श्याम की नजर गाड़ी पर चली जाती है, लेकिन श्याम इतना ध्यान नहीं देता है और अपने करतबबाजी में लग जाता है।
अरे वाह, अब इस घास से इस गैया को अपनी ओर आकर्षित करूंगा <laughs> और ये गैया बहुत ही जल्दी आ जाएगी। चलो अब जाता हूँ जल्दी से।
अरे ये क्या, ये जोकर तो किडनैपर निकला, कहीं सच में गैया और श्याम को पकड़ न ले। और यहाँ जोकर गैया को बुलाने लगता है।
आह आह, ले घास ले लो गैया, घास ले लो।
और यहाँ गैया घास को देखकर जोकर के पास जाने लगती है।
अरे वाह, ये तो यहीं पर आ रही है, चलो इसी के अंदर रख देता हूँ। अभी इसके ऊपर चढ़ जाएगी, फिर गैया तो आ ही जाएगी मेरे पास। चलो जाता हूँ मैं गाड़ी पर बैठ जाता हूँ, मेरा काम तो हो गया समझो। <laughs> चलो जाता हूँ।
और यहाँ गैया घास को देखकर उसी के पास जाने लगती है। अरे गैया मत जाओ वहाँ पर, ये तुम्हारे लिए जाल है। अरे ये क्या, गैया तो गाड़ी के ऊपर चढ़ गई। और फिर यहाँ जोकर की चाल कामयाब हो जाती है, गैया गाड़ी के ऊपर चढ़ जाती है।
अरे वाह, मेरा आइडिया तो काम कर गया। <laughs> कितनी बुद्धू है ये गैया। चलो मैं लेकर जाता हूँ बिना टाइम वेस्ट किए, वरना इनके फैमिली वाले जग जाएंगे तो अपने बच्चे को ढूंढने लगेंगे।
और फिर यहाँ जोकर श्याम और गैया को लेकर जाने लगता है। और यहाँ से सोनम राधा के घर जा रही होती है। चलो जाती हूँ राधा आंटी के घर पे। अरे अरे ये इतना बड़ा ट्रक कहाँ से आ रहा है? चलो चलो मैं बाजू में हो जाती हूँ, कहीं मुझे एक्सीडेंट ना कर दे। चलो हट जाती हूँ, कितना बड़ा गाड़ी है। और यहाँ से जोकर श्याम और गैया को लेकर जा रहा होता है। अरे अरे ये क्या, ये श्याम और गैया थे क्या? अरे हाँ ये तो वही है। अरे रुको रुको, कहाँ पर लेकर जा रहे हो? अरे ये क्या, ये कौन था आखिर? इसमें तो मुझे जोकर बैठा हुआ दिख रहा था सर्कस का। अरे कहीं ये वही जोकर तो नहीं है जिसकी बात चिंकी कर रही थी? लेकिन आखिर वो लेकर कहाँ पर जा रहा है श्याम और गैया को? चलो मैं जाती हूँ जल्दी से राधा आंटी और अंकल को जगाती हूँ। राधा आंटी, राधा आंटी, अरे ये क्या, ये सब तो अभी सो रहे हैं, तभी तो वो जोकर लेके गया श्याम और गैया को। चलो जाती हूँ। अंकल अंकल उठिए जल्दी से, देखिए बहुत ही बड़ी गड़बड़ हो गई है। अरे अंकल तो उठने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। चलो जगाती हूँ। अंकल अंकल उठ जाइए, उठ जाइए जल्दी से, देखिए श्याम को किडनैप कर कर लेकर जा रहा है जोकर।
अरे अरे सोनम क्या हुआ बेटा, इतने सुबह सुबह कौन कहाँ लेकर जा रहा है किसको? सोने दो मुझे। अरे जाओ यहाँ से सोनम तुम।
अरे अंकल उठ जाइए, श्याम को किसी ने किडनैप कर लिया है।
अरे अरे सोनम ये तुम क्या बोल रहे हो, रुको मैं अभी उठता हूँ। चलो सोनम बेटा अब बताओ अच्छे से क्या हुआ है आखिर।
अरे अंकल मैं आपको क्या बताऊं, जब मैं आ रही थी ना तो मैंने देखा सर्कस का जोकर श्याम और गैया को कहीं पर लेकर जा रहा था।
अरे अरे सोनम ये तुम क्या बोल रही हो आखिर, ऐसे कैसे हो सकता है?
अरे हाँ अंकल, मैंने अपनी आंखों से देखा, वो चोर अंकल ने लगता है श्याम और गैया को किडनैप कर लिया है। हमें कुछ करना पड़ेगा जल्दी से।
अच्छा चलो देखते हैं श्याम है कि नहीं। अरे अरे ये क्या, श्याम तो सच में यहाँ पर नहीं है। अरे राधा उठो जल्दी से उठो, श्याम कहाँ पर है? अरे राधा उठो जल्दी से।
अरे अरे श्याम के पापा क्या बात हो गई? हो क्या बात हो गई, आप क्यों चिल्ला रहे इतने जोर जोर से?
अरे राधा श्याम कहाँ पर है?
अरे श्याम यहीं पर तो सोया। अरे अरे श्याम कहाँ पर गया? यहीं पर तो सोया था मेरे पास, कहाँ पर है श्याम? जल्दी बताइए श्याम के पापा। अरे राधा आंटी, श्याम को किडनैप कर लिया वो जोकर अंकल ने, और गैया को भी वो पता नहीं कहाँ पर लेकर गया, जरूर अपने सर्कस के पास ही लेकर गया होगा।
अरे अरे हाँ सोनम, ये बात तो तुमने बिल्कुल सही बोला।
अरे सोनम बेटा, लेकिन आखिर ये सब हुआ तो हुआ कैसे? आखिर वो जोकर क्यों लेकर गया हमारे श्याम को?
अरे राधा वो तो मुझे भी नहीं पता है, वो तो उसके पास ही जाकर पता लगाना पड़ेगा अच्छे से। अच्छा सोनम चलो हमको चलना पड़ेगा वहां पर, जल्द से जल्द जाना पड़ेगा, चलो चलते हैं।
अरे हाँ अंकल, चिंकी बता रही थी कि तालाब के पास ही वो जोकर प्रदर्शन करने वाला है, चलिए हम वहीं पर चलते हैं।
अरे श्याम के पापा ऐसे है तो चलिए हम चलते हैं जल्दी से। अरे हाँ राधा, बिना टाइम वेस्ट किए हमको जाना चाहिए। चलो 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 आ जाओ सोनम बेटा, जल्दी आओ।
हाँ हाँ अंकल रुकिए, मैं भी आ रही हूँ। और यहाँ जोकर श्याम और गैया से अपने सर्कस में करतब करवा रहा होता है। अरे ये क्या बेचारा श्याम, देखो तो जरा कैसे करतब दिखा रहा है। <laughs> अरे देखो तो जरा वो बच्चा कैसे करतब दिखा रहा है। <laughs> अरे हाँ सही में कितना अच्छा बच्चा है।
अरे वाह, देखो तो जरा कितनी सारी भीड़ इकट्ठा हो गई है। लगता है ये बच्चा मेरे लिए बहुत ही ज्यादा लकी है। <laughs> चलो जाता हूँ। अच्छा आप सब सुनिए, अब ये बच्चा और भी बड़ा करतब करने वाला है। अब ये रस्सी पर चढ़ के दिखाएगा आप सबको। अरे ये क्या बोल रहे हो भाई जोकर, ऐसा थोड़ी ना हो सकता है, ये बच्चा कैसे चलेगा। <laughs> अरे जोकर तुम पागल वागल तो नहीं हो गए हो? अरे अरे हाँ, ये मैंने क्या बोल दिया, मुझे तो सोच समझ के बोलना चाहिए था। पता नहीं ये बच्चा चल भी पाएगा रस्सी पर या नहीं। अरे अरे आप सब रुकिए, बच्चा जरूर करतब करके दिखाएगा। चलो बच्चे अब तुम्हारे ऊपर ही सब है।
और फिर यहाँ चोर श्याम को रस्सी पर खड़ा कर देता है और यहाँ श्याम रस्सी के ऊपर चढ़ने लगता है।
अरे जोकर तो सच में बहुत ही बुरा है, कैसे श्याम को इतना खतरनाक करतब करवा रहा है, कहीं श्याम गिर ना जाए। अरे वाह, क्या करतब दिखा रहा है ये बच्चा, <laughs> कितना अच्छा दिख रहा है। <laughs> अरे हाँ सही बात है, कितना अच्छा करतब कर रहा है। अरे लेकिन कहीं ये लड़का गिर ना जाए। अरे भाई देखो तो जरा ये लड़कों को कैसे चढ़ रहा है रस्सी पर, अभी तो मैं भी इतने अच्छे से नहीं चल पाता हूँ।
अरे श्याम के पापा, आखिर वो जोकर मेरे श्याम को कहाँ पर लेकर जा सकता है? आखिर क्या दुश्मनी है श्याम की उससे, मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है।
अरे हाँ राधा, तुम चिंता मत करो, आज उस जोकर की तो मैं बैंड बजा कर ही रहूंगा।
हाँ श्याम के पापा। अरे अंकल जल्दी चलिए, वो जोकर वहीं पर आया होगा, करतब दिखा रहा होगा, चलिए जल्दी चलते वो मिल जाएगा। अरे अरे हाँ हाँ सोनम चलो चलते हैं।
हाँ हाँ सोनम बेटा चलो चलते हैं।
अरे अरे ये क्या, ये तो श्याम है। अंकल आंटी जल्दी आइए, देखिए जोकर क्या करवा रहा है श्याम से। अरे कहीं श्याम गिर ना जाए, जल्दी आइए अंकल आंटी।
अरे अरे सच में ये तो श्याम है। अरे क्या करवा रहे हो मेरे श्याम से, जल्दी चलो राधा।
हाँ हाँ जल्दी चलिए श्याम के पापा।
अरे अरे ये क्या, श्याम तो लगता है गिरने वाला है, रुको श्याम मैं आ रहा हूँ। अरे ये क्या, ये बच्चा तो गिरने वाला है।
और यहाँ श्याम का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो सीधे नीचे गिरने लगता है।
रुको श्याम मैं तुम्हें पकड़ लूंगा। अरे चलो अच्छा है श्याम, कहीं तुम्हें चोट तो नहीं लगी। अच्छा मैं सही टाइम पे आ गया मेरा प्यारा बेटा। अरे रुको मैं अभी इस जोकर को बताता हूँ इसकी हिम्मत कैसे हुई। अरे ये क्या लगता है अब तो मैं गया, ये लोग मुझे नहीं छोड़ेंगे। चलो मैं जल्दी से भागता हूँ यहाँ से, चलो चलो जाता हूँ।
अरे अरे रुको रुको, इतनी जल्दी कहाँ पर है जाने की? इतना अच्छा करतब दिखाया है, पैसे तो लेकर जाओ। अरे अरे नहीं, मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए, मुझे जाने दो, यहाँ से जाने दो। हाँ हाँ रुको, अभी जाने देंगे तुम्हें। तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे बच्चे के साथ ऐसा करने की? अरे मुझे माफ कर दो, मैं ऐसा नहीं करूंगा। अरे अब तुम बचोगे तब तो ऐसा कुछ करोगे। आखिर तुझे शर्म नहीं आई इतने छोटे बच्चे के साथ ऐसा करने की?
अरे श्याम तुम ठीक तो हो ना? मैं बहुत ही ज्यादा डर गई थी। और ये सब क्या कर रहे थे तुम? कोई कुछ भी बोलेगा तो क्या तुम कुछ भी करोगे? श्याम के पापा इसे मत छोड़ना, मत छोड़ना इसे, कितनी गंदी हरकत की है इसने। अरे हाँ अंकल, इसे बहुत ही मारना, मत छोड़ना, बहुत ही गंदा जोकर है ये।
अरे हाँ भाई, हमें तो पता ही नहीं था कि ये किडनैपर है, वरना इसका कलाकारी तो हम देखने कभी नहीं आते। अरे हाँ हाँ काका, इसे तो मैं अभी बताऊंगा, इसे तो मैं पुलिस के हवाले ही करूंगा। आखिर इसको डर भी नहीं आया इतने छोटे बच्चे की जिंदगी जोखिम में डालने की। इसको तो मैं नहीं छोड़ूंगा। चल अब तू चल, इसे मैं सीधा पुलिस थाने छोड़ के आता हूँ। अच्छा ठीक है ना राधा, तुम श्याम का ख्याल रखना, चल मेरे साथ।
दोस्तों अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.